किसान भाइयों, आज की video me हम बात करेंगे धान की बुआई करते समय NPK या DAP कब डालनी चाहिए और खरपतवार नाशी डालते समय किन किन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए। तो आज की video me हम एक एक Point कवर करेंगे धान की रुपाई से लेकर पहली Urea की Top Dressing तक। और उससे पहले जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बनी घंटी भी दबा दें ताकि हमारी कोई वीडियो आप मिस ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, धान की रोपाई व बरसात से पूर्व खेत को भली भांति जुताई करके समतल कर लेना चाहिए और जिस समय हमें धान की रोपाई करनी हो तो खेत में पानी भर के आखिरी जुताई के पूर्व लगभग 40 केजी प्रति एकड़ NPK या DAP खेत में भली भांति छींटा देकर मिला देना चाहिए और उसके बाद पटेला या पाटा लगा के खेत को तैयार कर लेना चाहिए। और ध्यान रहे कि खेत में कहीं पर अधिक पानी और कहीं पर सूखा खेत न रहे। इसके अलावा ध्यान ये भी रखना चाहिए कि पूरे खेत में पानी एक समान हो और उसके बाद नर्सरी से पौध निकाल कर रोपाई करना चाहिए। और अगर हम कुछ बासमती किस्में हैं जैसे कि ग्यारह इक्कीस, पंद्रह जीरो नौ, सरबती या पूसा एक आदि किस्मों की रोपाई करते हैं तो हमें पौध या नर्सरी निकालकर बाविस्टीन, जिसमें टेक्निकल है कार्बनडाजिम पचास परसेंट डब्ल्यू पी, इसके घोल में लगभग दो घंटे पौध की जड़ों को रखकर उसके बाद रोपाई करनी चाहिए। इससे कई तरह की बीमारियों से फसल को बचाव होता है। और अगर हम मोटे धान जैसे कि पी आर एक सौ तेरह आदि की रोपाई करते हैं तो जड़ों को बाविस्टीन के घोल में डुबाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। इसके अलावा रोपाई के 48 घंटे के अंदर हमें खरपतवार नाशी जैसे कि परटीला क्लोर 50 परसेंट ई सी या बूटा क्लोर 50 परसेंट ई सी का छिड़काव करना चाहिए। और ध्यान ये रहे, अगर हम परटीला क्लोर 50 परसेंट ई सी का छिड़काव करते हैं तो इसकी मात्रा 500 एम एल से 700 एम एल प्रति एकड़ रहेगी। और अगर हम बूटा क्लोर 50 परसेंट ई सी को डालते हैं तो इसकी मात्रा एक लीटर से सवा लीटर प्रति एकड़ रखनी चाहिए। और इसके अलावा ध्यान ये रहे कि दवा डालते समय खेत में पानी समान रूप से होना चाहिए व पानी को आठ से दस दिन तक बराबर बनाए रखना चाहिए, जिससे किसी भी तरह का खरपतवार उगने की संभावना बहुत कम होती है। और अगर बारिश होने की संभावना हो या पानी ऊपर से बहकर खेत से निकलने की संभावना हो तो परटीला क्लोर सैंतीस परसेंट ई डब्ल्यू का समान रूप से छिड़काव करना चाहिए, क्योंकि ई डब्ल्यू फॉर्मुलेशन की दवाएँ डालने के बाद खेत से अगर पानी निकलता भी है तो दवा बहकर बाहर नहीं निकलेगी। और अगर दो से तीन घंटे भी खेत में पानी रुकता है तो वह ज़मीन में अच्छी तरह बैठकर पूरा रिजल्ट मिलता है। और दूसरी तरफ इसी फॉर्मुलेशन वाली दवा ये 24 से 48 घंटे खेत में पानी रुकने पर ही इसका पूरा असर होता है। इसके अलावा अगर आप रेत या बालू में मिलाकर प्रयोग करते हैं तो दवा की मात्रा सेम ही रहेगी और रेत या बालू की मात्रा आप ले सकते हैं पाँच से दस के जी प्रति एकड़। और किसान भाइयों, रोपाई के पंद्रह दिन बाद Urea की पहली Top Dressing करनी चाहिए, जिसमें हम ले सकते हैं जिंक सल्फेट या मोनोजिंक व प्रति एकड़ तीन के जी सल्फर व किसी अच्छी क्वालिटी का जाइम या ग्रोथ प्रमोटर को Urea में मिला के Top Dressing करनी चाहिए। और अगर कीट जैसे कि पत्ती लपेट व तना छेदक की संभावना होती है तो किसी अच्छी क्वालिटी का कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड चार परसेंट जी आर इसकी मात्रा रहेगी सात से आठ के जी प्रति एकड़, या फिर एफएमसी का फटेरा आदि कीटनाशकों को मिला के Top Dressing कर देनी चाहिए। इसके अलावा ध्यान ये रहे कि कोई भी ग्रैनुअल कीटनाशक डालते समय खेत में समान रूप से पानी होना चाहिए। तो किसान भाइयों, ये छोटा सा वीडियो है कि धान की रुपाई करते समय हमें किन किन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए। और इसके अलावा अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।